इस प्रश्ण में P और Q के निर्देशांग हमको दिये हुए हैं और O को मूल बिंदु मानते हुए हमें सिद्ध करना है कि O P स्क्वाइर प्लस O Q स्क्वाइर बराबर A स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर तो हम सबसे पहले O P स्क्वाइर निकालते हैं तो A कोस थीटा मैनस 0 का स्क्वाइर प्लस B साइन थीटा मैनस 0 का स्क्वाइर तो यह हो जाएगा अपना A स्क्वाइर कोस थीटा प्लस B स्क्वाइर साइन स्क्वाइर थीटा इसी प्रकार OQ square निकालते हैं तो माइनस A sin theta माइनस 0 का square प्लस B cos theta माइनस 0 का square तो यह अपना आ गया माइनस A sin theta का whole square प्लस B cos theta का whole square जिसका मान आया A square sin square theta प्लस B square cos square theta अब हम LHS O P square plus O Q square लेते हैं यह आता है अपना A square cos theta प्लस B square sin theta प्लस A square sin theta प्लस B square cos theta जिसका मान को हम एक सीध में रखते हैं तो A square sin theta plus A square cos theta प्लस B square sin theta प्लस B square cos theta A square को common लेते हैं तो अंदर आता है sin square theta प्लस cos square theta plus B square को common लेते हैं तो भी अंदर आता है sin square theta plus cos square theta sin square theta plus cos square theta के स्थान पे 1 रखेंगे तो इसका मान अपना आएगा A square plus B square जो की अपने RHS के मान के बराबर है झाल झाल